marwadimedia आप देख रहे हैं। आज है 15 मई 2023 सोमवार का दिन और हिंदू तिथि के अनुसार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। चलिए नजर डाल लेते हैं देश और प्रदेश की बड़ी खबरों पर। शुरुआत करते हैं देश की बड़ी खबर के साथ। कर्नाटक में स्पष्ट बहुमत होने के बाद भी कांग्रेस के सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है। आखिरकार मुख्यमंत्री किसे बनाया जाए, यह फैसला कांग्रेस के लिए आसान नहीं होगा। आपको याद होगा राजस्थान में जब कांग्रेस ने चुनाव जीता था तब सेम यही कहानी राजस्थान में शुरू हो गई थी कि मुख्यमंत्री पायलट को बनाया जाए या गहलोत को। अब कर्नाटक में भी चीफ डीके शिवकुमार और वरिष्ठ नेता सिद्धारमैया के समर्थकों में पोस्टरबाजी शुरू हो गई है। उनके समर्थकों ने बेंगलुरु में जगह जगह सिद्धारमैया और डीके को सीएम बनाने के लिए पोस्टर चस्पा दिए हैं। आगे बढ़ते हैं राजस्थान से बड़ी खबर। अनदेखी कहे या पशुपालकों का दुर्भाग्य, प्रदेश में पशुओं की जान लेने वाला लंपी वायरस गर्मी के असर से फिर सक्रिय होने लगा है। पशु अस्पतालों में लंपी जैसे लक्षणों वाले पशु आने लगे हैं, जिनका चिकित्सक लक्षणों के आधार पर उपचार कर रहे हैं। चिंताजनक खबर यह है, नागौर में भी कई पशुओं में लंपी रोग की पुष्टि हो चुकी है। ऐसे में एक बार फिर पशुपालकों के लिए फिर से संकट खड़ा हो सकता है और सरकारों के ढीले रवैये के कारण अभी पशुओं का टीकाकरण भी नहीं हुआ है। ऐसे में पशुपालकों की चिंता बढ़ गई है। फिलहाल बचाव ही उपचार है। आगे बढ़ते हैं। गहलोत सरकार ने पेंशन के लिए जीवित प्रमाण पत्र पेश करने की तारीख 31 मई तक बढ़ा दी है। तब तक पेंशन बंद नहीं होगी। पेंशनर्स और कल्याणकारी निदेशक संजय सोलंकी ने बताया है कि पेंशनर्स और पारिवारिक पेंशनर्स 31 मई तक बिना जीवित प्रमाण पत्र पेश किए अपनी पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। 31 मई तक आवश्यक रूप से जीवित प्रमाण पत्र पेश करना होगा। पेंशनर्स के लिए यह अंतिम अवसर दिया जाएगा। कोई भी पेंशनर अगर ऐसा नहीं पाता है तो उसकी पेंशन रोक दी जाएगी। बड़ी खबर यह है, सरकार ने पेंशन के लिए जीवित प्रमाण पत्र पेश करने की तारीख 31 मई तक बढ़ा दी है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं राजस्थान से एक और बड़ी खबर। राजस्थान में मुख्यमंत्री AshokGahlot और सचिन पायलट के बीच जुबानी जंग कम होने का नाम नहीं ले रही है, बल्कि आए दिन दोनों नेताओं के बीच तीखी बयानबाजी बढ़ती जा रही है। एक बार फिर गहलोत ने पायलट पर बड़ा निशाना साधा है। कहा है कि मैं भी 156 सीट लाया था, लेकिन कभी घमंड नहीं किया। दूसरी तरफ सचिन पायलट ने कहा है कि जन संघर्ष यात्रा का मकसद किसी का विरोध करना नहीं, बल्कि भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज को और अधिक बुलंद करना है। पायलट ने सीएम गहलोत पर निशाना साधते हुए कहा कि जनता में विश्वास तभी रहता है जब हम उनसे किए गए वादे पूरे करते हैं। और बड़ी खबर आपको यह भी दे दूं, सचिन पायलट और AshokGahlot के बीच सुलह के फार्मूले पर एक बार फिर विचार किया जा रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष अगले सप्ताह राजस्थान पर चर्चा कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले प्रदेश के मौसम से जुड़ी बड़ी अपडेट है। एक बार फिर राजस्थान के ऊपर एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो गया है, जिसके चलते मौसम पलट गया है। तेज अंधड़ व धूल भरी आंधी से प्रदेश के कई जिलों में भारी नुकसान हुआ है। कई गांवों में विद्युत पोल व ट्रांसफार्मर टूटकर गिर गए और कई जगह पेड़ जड़ों से उखड़कर गिर गए, जिसकी वजह से जान और माल दोनों की हानि हुई है। राज्य के कई जिलों में बूंदाबांदी और तेज आंधी का दौर शुरू हो गया है और मौसम विभाग के अनुसार अगले 2-3 दिनों तक आंधी बारिश का दौर यूं ही बना रहेगा, जिसकी वजह से लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। तापमान में 3 डिग्री तक की गिरावट आ सकती है। कुछ जिलों में ओलावृष्टि भी हो सकती है और मौसम विभाग के अनुसार 18 मई तक प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश और अंधड़ का अलर्ट जारी किया गया है। आगे बढ़ते हैं, प्रदेश की एक और बड़ी खबर, राजस्थान में यातायात व्यवस्था अब अधिक मजबूत होगी। सीएम गहलोत ने बढ़ते वाहनों के दबाव से सुगम यातायात व्यवस्था के लिए 500 नवीन पदों के सर्जन को मंजूरी दी है। गहलोत की स्वीकृति से उप निरीक्षक के 20 पद, हेड कांस्टेबल के 80 पद और कांस्टेबल के 400 पदों सहित कुल 500 पद सर्जित होंगे। वहीं सीएम गहलोत ने एक और बड़ा फैसला लिया है। राज्य सरकार संस्कृत शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए बीकानेर जिले में एक नवीन संस्कृत विद्यालय खोलेगी। साथ ही में विभिन्न जिलों के 18 संस्कृत विद्यालयों को क्रमोन्नत किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक और बड़ी और आपके लिए बेहद काम की खबर, क्योंकि 17 मई को संचार साथी पोर्टल लॉन्च हो रहा है, जिससे चोरी या गुम हुए मोबाइल को ब्लॉक और ट्रैक कर सकेंगे। और अच्छी बात यह है, IMEI number बदलने पर भी यह सिस्टम काम करेगा। देखिए अभी होता क्या है, ज्यादातर मोबाइल चोरी करने वाले चोर डिवाइस का IMEI number बदल देते हैं, जिसके कारण मोबाइल ट्रैक या ब्लॉक नहीं हो पाता था। और अब इस नए सिस्टम से IMEI number बदलने के बाद भी डिवाइस को ट्रैक और ब्लॉक किया जा सकेगा। दरअसल आपको बता दूं, अब तक 8000 मोबाइल फोन पोर्टल की मदद से बरामद भी किए गए हैं। तो यही थी आज की कुछ बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप अपडेट रहे बड़ी खबरों से। धन्यवाद।